नमस्कार। शनिवार का दिन, छोटी Diwali का दिन, और छोटी Diwali के दिन थोड़ा सा पता नहीं Diwali के जो सीज़न होती है उसकी खुशी कुछ एक्स्ट्रा होती है। Share Bazaar बहुत बार देखा है Diwali के दिन गिरा हुआ रहता है, बढ़ा हुआ नहीं रहता है, लेकिन फिर भी उस समय मतलब अंदर से एक डिफरेंट थॉट प्रोसेस चलता है कि चलो यार Diwali है, खुश तो रहता ही है इंसान, मतलब नहीं चाहते हुए भी खुश हो जाए, जो भी प्रॉब्लम हो जाए तब भी कोई खुशी रहती है अंदर से। अब वो इनएक्सप्लिकेबल है इस खुशी को, जिसको अंग्रेजी में इनएक्सप्लिकेबल बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं कि इसका कोई आंसर नहीं है, इसका कोई जवाब नहीं है कि क्यों खुश रहता है, बट नॉर्मली आदमी खुश रहता है। होली में मुझे उतनी खुशी नहीं होती है, लेकिन Diwali में खुशी होती है। शायद इसलिए होती है, हम नए कपड़े पहनते हैं, हम लाइटें जलाते हैं, हर वक्त इतने पटाखे दिखते हैं, शायद उसलिए होता होगा। But what ever it is, अच्छा लगता है, मज़ा आता है। और मैं सोचा आज क्वेश्चन आंसर तो करेंगे ही, शनि शनिवार का दिन है, लेकिन उसके पहले एक छोटा सा आपको बताना कि कल क्योंकि बड़ी Diwali और बड़ी Diwali होने के कारण भी, और मतलब BM Meets कल करना मुझे उचित नहीं लगता है, ड्यूरिंग बाद में कभी करेंगे। मैं सोचा हमारे BM Meets में मिलने हमें बहुत जन आते हैं, उनकी वाइफ्स भी साथ में आती है, बच्चे आते हैं, लेकिन जो उनकी पत्नी होती है या बच्चा होता है या मोस्टली male-dominated है Share Bazaar, मतलब जो आदमी है वो Share Bazaar समझता है, जो औरत है वो Share Bazaar नहीं समझती। और ये इसमें मेल फीमेल का कोई जेंडर बायस की बात नहीं है, बट ऐसे ही हमारे कल्चर में हुआ हुआ है कि हमारे ऐसे ही सिखाया गया है कि जो रुपए पैसे की बात है वो आदमी दिक्कत देखेगा करेगा। और हाँ, पढ़ लिख लेती है औरतें तो ऑब्वियसली वो फिर आती हैं, stock market में हो या फिक्स डिपॉजिट हो, कुछ भी हो, बट एक एज अ वुमेन एक औरत को यही रहता है कि मैं अपने पैसे जो है गोल्ड में डालूं, प्रॉपर्टी में डालूं और मैक्सिमम फिक्स डिपॉजिट कर दूं। इन तीनों के बाहर वो ज़िंदगी जाती नहीं है। तो मैं सोचा कल क्योंकि बड़ी Diwali का दिन है और कल हम क्यों ना एक छोटा सा एक आधे घंटा चालीस मिनट का एक नॉर्मल सा एक प्रोग्राम करें, क्या है Share Bazaar करके। मतलब बहुत बेसिक होगा, लेकिन वो धीरे धीरे मैं चाहूँगा कि 40 मिनट के अंदर बिना कागज़ पेंसिल के आपको पूरा बता दें कि Share Bazaar होता क्या है। Because बहुत जन जो मिलने आते हैं उन्हें अभी भी लगता है Share Bazaar सट्टा है, फाटका है, जुआ है, यहाँ पैसा ख़त्म हो जाएगा, यहाँ बर्बाद हो जाएंगे। बर्बाद भी होते हैं, कौन सा व्यापार करके आदमी बर्बाद नहीं होता है, कौन सा कोई बिजनेस करके आदमी, हर आदमी जिसने बिजनेस किया है वो अंबानी अडानी तो बना नहीं है। बट तो बात यह है कि Share Bazaar जो है वो एक समझने की चीज़ है, कैसे हम ब्रॉड सेंस में। तो मेरा मकसद ये रहेगा, चाहे तीस मिनट हो, चालीस मिनट हो, पचास मिनट हो, मुझे पता नहीं कितना समय लगेगा, बट बेसिक अपने Lukhi Halwai को लेकर पूरा Share Bazaar क्लैरिटी के साथ समझा दिया जाए आप लोगों को कि भाई होता क्या है, हो क्या रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे किस ढंग से मूवमेंट होती है पैसे की, रुपए की, चीज़ों की। तो ये कल की बात है। आज के लिए क्वेश्चन आंसर का सिलसिला स्टार्ट करेंगे, लेकिन उसके पहले मेन बात यह है कि इंडिया cricket की बात तो आज होगी ही होगी, because शनिवार का दिन है, कल इंडिया नीदरलैंड्स है और आज गजब का मैच होगा ईडन गार्डन्स में पाकिस्तान और श्री इंग्लैंड का। बोलते हैं कि मतलब पाकिस्तान को जीतने के लिए अगर इंग्लैंड का स्कोर है उसको ढाई ओवर के अंदर ख़त्म करना होगा और नहीं तो 287 रन के मार्जिन से जीतना होगा। ये तो असंभव है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। इसमें मेरे को लगता है कोई भी आ जाए, सलीम मलिक भी आ जाए जो कितने साल पहले ईडन गार्डन्स में इनिंग्स खेले थे, तो भी शायद मुझे नहीं लगता ये पॉसिबल होगा। बट हाँ, मैच का मज़ा आएगा बिकॉज हिट आउट और गेट आउट का मैच होगा। ये five over side type match होगा। हर बॉल में छक्का मारना, हर बॉल में चौका मारना अगर पाकिस्तान बैटिंग कर ली तो। तो एनीवे ये बात तो होती रहेगी, क्वेश्चन आंसर का सिलसिला स्टार्ट करेंगे। उसके पहले एक और cricket की बात। अभी हलचल ये हो रहा है कि हमारे मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और बुमराह जो बॉलिंग कर रहे हैं, ये क्या बॉल चेंज हो रही है क्या? ये पाकिस्तान में बात स्टार्ट हुई है तो मुझे लगता है ये तो होगी, क्योंकि ऑब्वियसली और कोई बॉलर ऐसी बॉलिंग कर नहीं पा रहे हैं। तो ये लोग अभी तक यहाँ तक बात गई है, जो ड्रिंक्स में लाइट बंद हो जाती है उसमें क्या बॉल चेंज हो जाता है क्या? तो ये तो मूर्खताई वाली बात है, क्योंकि इतने साल बाद इन लोगों ने कभी इंडिया के फास्ट बॉलर्स को इस ढंग से तबाही मचाते नहीं देखा, तो फर्स्ट टाइम हो रहा है। तो ये सब बात होती है और ज़्यादा करे बात है पाकिस्तान से निकल के आई है, भगवान जाने किस लिए। पाकिस्तान वाले शायद भूल गए हैं कि जब cricket हुआ करता था शारजा में तो वो बॉटल ओपनर और बॉटल के कॉर्क से ड्रिंक्स के समय एक साइड बॉल को इतनी रफ कर देते थे और फिर बॉल एकदम बनाना इनस्विंगर की तरह घूमती थी। बनाना इनस्विंगर उसको बोलते हैं जो बॉल एकदम ऐसे करके ऑफ स्टंप के बाहर से आके अंदर आती थी। जो 1983 वर्ल्ड कप नहीं देखे उन्हें देख लीजिए, बलविंदर सिंह संधू ने गॉर्डन ग्रीनिज को बोल्ड किया था बनाना इनस्विंगर से। ग्रीनिज ने हाथ उठाया ऊपर, बॉल को छोड़ा और बॉल सीधा आते उनके ऑफ स्टंप और मिडिल स्टंप को उड़ा के ले गई। तो ये सब चीज़ें होती रहती है, मज़ा भी आता है सुनकर। आप लोग को cricket का अगर मज़ेदार शौक अगर है तो एक द पवेलियन करके पाकिस्तान में एक अच्छा आता है प्रोग्राम, मैं तो अक्सर देखता हूँ, उसमें वसीम अकरम रहते हैं, शोएब मलिक रहते हैं और मोइन खान रहते हैं उसमें, और बड़ा मज़ेदार आता है। और ये समझ के रखें कि ये लोग अगर इंडिया की फेवर की बात कर रहे हैं तो ये लोग इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि इनको टीआरपी मिलता है, इनको व्यूअरशिप इंडिया से मिलता है। शोएब अख्तर जब cricket खेलता था तो इंडिया के अगेंस्ट बात करता था, लेकिन अब वो इंडिया के फेवर में इसलिए बात करता है बिकॉज उसको फेसबुक में लाइक्स मिलते हैं, उसको ट्विटर पे फॉलोइंग मिलती है और उसको यूट्यूब में फॉलोइंग मिलती है। तो ये अंदर से कितना इंडिया के फेवर की बात करते हैं मुझे पता नहीं, बट ऊपरी तौर पर तो ये इंडिया के फेवर की बात करते हैं। क्वेश्चन आंसर का सिलसिला स्टार्ट करेंगे। छोटी Diwali है तो थोड़ा इधर उधर हो गया यार बात, कितने मिनट हो गए? हाँ, तीन चार मिनट हमने कर दिया इधर उधर की बात। चलो क्वेश्चन आंसर का सिलसिला स्टार्ट करते हैं। आ, रामन रामानंद मौर्य बोल रहे हैं, बसंत सर जब आप 10 से 15 परसेंट की return की बात करते हैं तो ये monthly return है क्या yearly? नमस्कार जी सर, 15 परसेंट अगर आप monthly करेंगे ना तो मेरे को लगता है कुछ सालों में आप ताजमहल ले लेंगे और अब बाकी बचे हुए सालों में आप लाल किला खरीद लेंगे और at the end of your year, at the end of your tenure आप कुछ भी कर सकते हैं। पंद्रह परसेंट monthly इम्पॉसिबल है, कोई भी नहीं दे सकता, कभी भी नहीं दे सकता। अगर आपको कोई बता रहा है कि मैं पंद्रह परसेंट monthly दूंगा तो आप उस झांसे में ना आए, आपको वो आ, मतलब लालू प्रसाद यादव की भाषा में वो बुड़बक बना रहा है। तो पंद्रह परसेंट monthly, दस परसेंट monthly पॉसिबल ही नहीं है। पंद्रह परसेंट सालाना हमारे मोटे हाथी देते हैं जो धीरे धीरे हल्के हल्के चलते रहते हैं, और पंद्रह परसेंट, सोलह, चौदह परसेंट, तेरह परसेंट, सोलह परसेंट यही return बनता है Share Bazaar में। हाँ, आप अपने ऊपर अगर पैसा लगा के, लेवरेज लगाकर, आप सट्टा करके, आप अगर सपोज फॉर एग्जांपल दो तीन स्टॉक का पोर्टफोलियो रख के करें तो कुछ चमत्कार होता है, और वो बहुत मुश्किल है वो करना। But normally 14, 15, 16 percent annualised return एक डाइवर्सिफाइड म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो को मिलना चाहिए over a very long period of time. Anyway, next question लेते हैं। राजू देवरा बोल रहे हैं, sir please take my question, what is bottom fishing, how does it impact? Bottom fishing ये हुआ, नॉर्मली मछली जो पकड़ते हैं, मछली तालाब के ऊपर मिलती है आपको, नदी के ऊपर आती है। Bottom fishing मतलब एकदम अंदर घुस के पैसा निकाल, मछली पकड़ना। मैं बहुत उसका इंग्लिश टू हिंदी के अनुवाद कर रहा हूँ, बट अगर आप नॉर्मली सोचेंगे तो bottom fishing ये हुआ कि बाजार में बहुत जोर की मारकाट मची है, सब कुछ गिर पड़ गया है, फिर आप ढूंढ ढूंढ के बॉटम में जो स्टॉक्स आपको मिल रहे हैं वो आप लेने की चेष्टा कर रहे हैं, उसे बोलते हैं bottom fishing. तो bottom fishing इसे बोलते हैं जब बाजार में मारकाट मचती है। अभी कोई bottom fishing नहीं है, अभी तो बाजार दूसरे पैटर्न का है, अभी स्टॉक्स ऊपर की तरफ है, बट bottom fishing होती है जो एक साल पहले होती थी, जब हमने B M focus two thousand, B M, B M focus small cap small case launch किया था और बी एम विजन 2030 लॉन्च किया था। उस समय आप देखिए, दोनों समय आप देखिए, जब फोकस्ड स्मॉल कैप लॉन्च हुआ था पिछले साल तो एकदम स्मॉल कैप्स बॉटम में थे, विजन 2030 लॉन्च हुआ था तो लार्ज कैप्स बॉटम में थे। और मुझे ये लगता है कि ये सब जो bottom fishing वाली बातें जो होती है वो तभी आपको ज़ोर से पैसा डालना चाहिए। अच्छा, इसका क्या मतलब है कि आपने bottom fishing के समय पैसा नहीं डाला, बाजार घट गया तो क्या फिर डालना ही नहीं है? नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। पैसा अगर आपको आज मिल रहा है तो आप आज डालेंगे ना। आप आज पैसा जो मिल रहा है आप कल के भाव पे कैसे लेंगे, जिसको मैं नॉर्मली बोलता हूँ you can not buy today stock at yesterday's price. Anyway, next question लेते हैं दिलीप का। दिलीप जी बोल रहे हैं, नमस्ते सर, Growth आप किसको बोलते हैं सर? मैं दिलीप बिहार सारण से हूँ। Growth मतलब दिलीप नॉर्मली सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ दोनों होना चाहिए। अगर आप सिर्फ सेल्स ग्रोथ कर रहे हैं तो आप मार्केट को कैप्चर कर रहे हैं, फिर भी ठीक है। लेकिन अगर आप सिर्फ प्रॉफिट ग्रोथ कर रहे हैं बिना सेल्स ग्रोथ के, सेल्स ग्रोथ मतलब कितना बेच रहे हैं आप। अगर आप जलेबी की दुकान के हिसाब से देखें तो अगर एक साल में एक करोड़ की बिक्री हुई तो अगले साल में एक करोड़ बीस लाख की बिक्री होगी, उसके अगले साल में वन करोड़ फोर्टी फोर लाख की बिक्री होगी, उसके अगले साल में फिर वन करोड़ सेवेंटी टू समथिंग की बिक्री होगी। तो हम बोलेंगे Lukhi Halwai top line growth twenty percent C A G R है। एक करोड़ से एक करोड़ बीस लाख हुआ, एक बीस से वन फोर्टी फोर हुआ, तो ये टॉप लाइन ग्रोथ होती है। अगर टॉप लाइन ग्रोथ नहीं हुई, अगर आपकी सेल्स ग्रोथ नहीं हो रही है कंसिस्टेंटली, तो नीचे प्रॉफिट का ग्रोथ होना मुश्किल है, बिकॉज खर्चा आप कितना कितना काटेंगे। चलो ठीक है, समझ गए कि एक लेवल तक खर्चा कटता है, उसके बियॉन्ड खर्चा कटता नहीं है। तो इसीलिए मेरे को लगता है सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ दोनों साथ में होना चाहिए। और मैं जब शेयर बाजार तो मैंने पीछे भी बोला, कि Share Bazaar जो है प्रॉफिट ग्रोथ पे ज़्यादा फोकस्ड होता है, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो टेम्पररी फीचर है, सेल्स ग्रोथ जो है वो परमानेंट फीचर होता है कि सेल्स ग्रोथ आ गया मतलब कि प्रॉफिट ग्रोथ लंबे तौर तक चलता रहेगा। सर ये Call Put निफ्टी से बचना, डेरिवेटिव सब क्या बोल गए आप, समझ में आ, समझा दीजिए अच्छा से। देखो ये सब Call Put ऑल पुट की बात जो मैं बोल गया, ये वर्ल्ड अफेयर्स इन इंग्लिश बोल रहे हैं, आप इसे छोड़ दें, नहीं समझ में आया तो कोई दिन हम डेरिवेटिव का करेंगे तो आपको बता देंगे। हम एक दिन, एक दिन तो ज़रूर करेंगे, बिकॉज ज़रूरी नहीं है कि आप डेरिवेटिव करें, लेकिन आपके लिए समझना कि ये होता क्या है, भला क्या है ये derivative, call put future option है क्या ये, वो भी बहुत ज़रूरी है। तो कोई दिन हम करेंगे तो उस दिन आपको समझाएंगे, अभी के लिए आप छोड़ सकते हैं इसमें। मनमोहन जी बोल रहे हैं sir, <clears throat> had the Mamaearth group fooled the public by advertising the profits of some celebrities before their IPO opened, had these profits induced at least some of the influencers with Bollywood connections should not. Basically बोल रहे हैं Mama Earth जो है वो SEBI को investigate करना चाहिए और बॉलीवुड इन्फ्लुएंसर्स और यूट्यूब इन्फ्लुएंसर्स पैसे लेकर इसको प्रमोट करते हैं। होएगा, ये कैपिटलिज्म है, यहाँ हर आदमी बैठा है आपकी जेब काटने को। आपको अपने जेब में बार बार हाथ डाल के देखना है कि आपका बटुआ वहाँ पड़ा हुआ है कि नहीं। बहुत सिंपल सी बात है। और आपको कोई बुद्धू बना रहा है तो आपके मर्जी के खिलाफ बुद्धू नहीं बना सकता है। आपको बुद्धू बना रहा है तो आपको वो बताकर बुद्धू बना रहा है, आपको सब समझा कर बुद्धू बना रहा है। SEBI ये बोलती है कि अगर आप बुद्धू भी बना रहे हो किसी को तो आप बताओ कि आप बुद्धू बना रहे हो, मतलब कि रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस जो है उसमें सब कुछ लिख दो अपने बारे में, फिर लोग जाने अपना काम जाने। देखो SEBI जो है वो मॉनिटरिंग एजेंसी है, वो रेगुलेटरी एजेंसी है। SEBI के पास कोई मतलब जादू की कोई छड़ी नहीं है कि वो बैठ के बता दे कि ये शेयर का ये भाव है। तब तो SEBI अपना काम छोड़कर शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करेगी और इंडिया का सारा डेफिसिट गायब कर देगी। SEBI का काम है कि आप क्या कर रहे हो, आप डायरेक्टली आओ और लोगों को बताओ, छुपाओ मत बात को। अगर प्रमोटर के ऊपर केस है तो बताओ, प्रमोटर एक रुपए में शेयर लेकर पब्लिक में तीन सौ में बेच रहा है तो बताओ, प्रमोटर पहले कहीं बैंकरप्ट होकर आया तो बताओ। SEBI का काम है सब कुछ साफ साफ बताओ। मतलब आप स्कूल से आए हैं, फेल होकर आए हैं, पास होकर आए हैं, सब कुछ साफ साफ बताइए। रिपोर्ट कार्ड मत छुपाइए, कोई बात मत छुपाइए। अगर पेरेंट्स टीचर कॉल है तो मत छुपाइए, सब आके साफ साफ बता दीजिए। कई बार घर में बोलती है ना, सच सच बताओ, कोई कोई नहीं डांटेगा तुमको, अगर इधर उधर की बात की है तो पिटाई पड़ेगी। तो वही वाली बात है, SEBI बोलती है सच सच बताओ, कोई नहीं डांटेगा तुमको। तो आप SEBI को इससे ना पकड़े। <clears throat> मैं कोई SEBI को डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, बट एक मैं रेगुलेटरी बात बोल रहा हूँ। जैसे SEBI है वैसे SEC है यूएस में, SEC का भी काम यही है, सिक्योरिटीज एक्सचेंज रेगुलेशन जो वहाँ पे बनाते हैं, वो वहाँ पे वो लोग यही बताते हैं कि जो आप कर रहे हो आप आके पब्लिक में बता दो, उसके बाद पब्लिक जाने आप जाने, उनका काम है जस्ट करेक्ट इंफॉर्मेशन जो है वो डिस्प्ले होना चाहिए।
आ, जानकी इलेक्ट्रिकल बोल रहे हैं सर जी अगर असली लखी हलवाई आपके सामने आ गया तो आप क्या करोगे? बी एस मेहरा। यार मैं बहुत खुश होऊंगा, सच बात है, मैं मैं बहुत ही खुश होऊंगा अगर असली लखी हलवाई मेरे पास सामने आ गया तो मैं बोलूँगा आपकी दुकान कहाँ है, मैं वहाँ आके बैठूंगा और थोड़ी हल जल, जलेबी खाऊंगा। बिल्कुल लखी हलवाई हम एक काल्पनिक इंसान है, आपको पता है ना, लखी हलवाई कोई रियल आदमी है ना कुलदीप, अच्छा कुलदीप तो है रियल आदमी है, वर्ल्ड कप जिता रहे हैं हमको यार, आप कंफ्यूज करते हैं हमें। कुलदीप रियल आदमी है, लखी हलवाई का बेटा, लेकिन लखी हलवाई काल्पनिक इंसान है। सोनू स्वेटर वाला उसका दोस्त काल्पनिक है, लखी हलवाई का बेटा रामपाल जो भी पैदा हुआ है वो काल्पनिक है, कुलदीप का ससुर जो बहुत पैसे वाला है वो काल्पनिक है। हाँ कुलदीप एक्चुअल है बिकॉज वो हमें वर्ल्ड कप जिता रहा है, बट ये बात है कि अच्छा ही लगेगा अगर मिल गया तो। नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं सर, आपने प्रांजल अग्रवाल बोल रहे हैं सर अपने कुर्ते पर सवाल तो हो तो सेम डे ले लेते हैं, मैं कितने दिनों से पूछ रहा हूँ operators का Favourite Stock कैसे होता है? आपका सवाल एकदम डिस्क्रिप्टिवली लेंगे प्रांजल, आपने बिल्कुल सही बोला। कुर्ते पे सवाल सेम, देखो कुर्ते का सवाल का ये है ना, अगर मैं कुर्ते का सवाल चार दिन बाद आंसर करूं तो उसका मज़ा चला जाता है। जिस दिन आप कुर्ता पहने उस दिन आप आंसर करो, लोगों की क्यूरियोसिटी रहती है तो मज़ा आता है। अगर मैं पाँच दिन बाद, चार दिन बाद, छः दिन बाद उसको आंसर करूँ तो फिर मज़ा नहीं आएगा ना कुर्ते का। तो एनीवे, operators का Favourite Stock क्या होता है? पहला बात है ऑपरेटर का Favourite Stock वो होगा जो एफ एन ओ में नहीं होगा, जो फ्यूचर ऑप्शन में नहीं होता है, सट्टा नहीं होता, जिसमें फाटका नहीं होता है। ऑपरेटर का Favourite Stock वो होगा जिसमें वो प्रमोटर के साथ साठ गांठ कर लेंगे। प्रमोटर को बोला जाएगा देखो भाई हमें स्टॉक तुम्हारा लेकर ऊपर चढ़ाएंगे, तुम लेकिन इसको बेचना नहीं, तुम वहाँ से सप्लाई मत करना। तो मार्केट में आर्टिफिशियल सप्लाई स्केर्सिटी क्रिएट होगी। ऑपरेटर का Favourite Stock एक और ऐसा होता है नॉर्मली जिसमें थोड़ी अर्निंग्स अच्छी आए, क्योंकि अब गांव दुनिया बुद्धू नहीं बनती है, रिपोर्ट अच्छी आएगी, अर्निंग्स अच्छी आएगी, तेज़ी के बाज़ार में अच्छा रिजल्ट आएगा। मंदी के बाज़ार में आपको पता है ना, लोगों के सर पे ही जूते पड़ते हैं जूते की कंपनियों से, तो वैसी कंपनियों में ऑपरेटर नॉर्मली रहते हैं, सारा मार्केट सारा पहले ही खरीद लेते हैं और आपको पता चलेगा ऑपरेटर कहाँ खरीदा। मैं आपको बताता हूँ, कोई भी स्टॉक सपोज 600 से गिरना स्टार्ट हुआ है, साढ़े छः सौ से गिरना स्टार्ट हुआ है, 300 में आ गया, धीरे धीरे रोते पिटते मरते खपते आ गया। अब 300 के भाव पे आप देखेंगे बहुत बड़ा ग्रीन टिक आता है वॉल्यूम में, वॉल्यूम आपको बता देगा क्या हो रहा है। अब वो ब-, उसके बाद 300, 370, 380 जाएगा, स्टॉक वापस घट के 320 आएगा। फिर उसके बाद आप देखेंगे वो बड़ा जो वॉल्यूम ग्रीन बार आया है, उसके बाद जो छोटे-छोटे रेड बार्स आए हैं, मतलब सेलर वॉल्यूम आया है, लेकिन भाव को उधर उतना इंटेंस सेलिंग नहीं हुई है। वहाँ आपको पता चलना चाहिए कि इसमें ऑपरेटर घुस रहा है। उसके 4 महीना 6 महीने बाद अच्छा रिजल्ट आएगा, फिर वो स्टॉक को ऊपर लेके जाते हैं। अच्छे रिजल्ट जब आता है तो ऑपरेटर स्टॉक को छोड़ देता है और पब्लिक खरीदती है, पब्लिक बोलती है देखो देखो रिजल्ट कितना अच्छा है, आप इसको ले लो।
मैंने कल परसों ही बोला था कि जब अच्छे रिजल्ट के बाद स्टॉक ऊपर ना जाए और ख़राब रिजल्ट के बाद स्टॉक नीचे ना आए तो वो स्टॉक देखने लायक होता है, सोचने लायक होता है, समझने लायक होता है, खरीदने लायक नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि हम रेकमेंड नहीं करते। अगर आपको लगता है तो आप खरीद लें, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछ लें कि भाई Diwali के मौके पे कौन सा शेयर लें, वो आपको बता देगा कौन सा शेयर लें। बट नॉर्मली ये सब चीज़ों में ये होता है, ऑपरेटर वाले स्टॉक में साठ गांठ होती है प्रमोटर की, ऑपरेटर की, सारा माल कॉर्नर कर लिया जाता है, फिर पब्लिक में आता है, फिर रिजल्ट अच्छा आएगा, फिर वो टीवी में आएंगे, महानुभाव जो भी होंगे कंपनी वाले टीवी में अपना इंटरव्यू देंगे, आप लोग टीवी में उनकी इंटरव्यू सुनेंगे, आप लोग एक्साइटेड होंगे, व्हाट्सएप पे चलेगा वो खेला, ट्विटर पे चलेगा, ब्रेकआउट ब्रेकडाउन वाले अंकल लोग भी घुस जाएंगे इसके ऊपर कि अरे ब्रेकडाउन आ गया, ये ब्रेकआउट हो गया, ये हो गया, वो हो गया, और अल्टीमेटली पब्लिक फंसेगी, पब्लिक और टान के ले जाएगी उसको, बिकॉज पब्लिक के पास बहुत पैसा होता है आज के दिन। वो जब टान टून के ले जाएगी, जब हम लोग बोलते हैं कि when the last sucker has been sucked in the stock starts to fall, मतलब जब लास्ट इंसान को वो टान लेता है, अपने चंगुल में कर लेता है, उसके बाद शेयर ऊपर से नीचे आने लग जाता है। तो आपके पास अगर फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन नहीं है एनालिसिस की, तो इसमें फंसने का स्कीम होता है। देखो भाई, आपका क्वेश्चन हमने इतना डिटेल में लिया तो अब आप बुरा ना माने। एनीवे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कॉन्टिनेंटल इन्फोटेक बोल रहे हैं, हैप्पी धनतेरस बसंत जी, एक स्मॉल रिक्वेस्ट है, ये इनका बे-, बेटा गौरव बोथरा 10 साल का हो रहा है, बिल्कुल मुझे याद है, इन्हों-, ये BM Meets में आए थे, इनके बेटे ने बहुत अच्छे से क्वेश्चन एक लिख कर मुझे नाम पे चिट्ठी भेजी थी। ये बोलते हैं कि वो सिर्फ इंटरेस्टेड cricket में है और पढ़ने में नहीं, please guide him. Vineet Bothra बोल रहे हैं। विनीत जी, एक बात मैं बता दूं, मतलब मैं किस मुंह से उसको बोलूं, मैं क्लास 5 6 7 8 में मैं भी ऐसा ही था, सिर्फ cricket में इंटरेस्टेड था, लेकिन मेरे में दो चीज़ें थी, मैं पढ़ता बहुत था उस समय, पढ़ता मतलब पढ़ाई के अलावा सब पढ़ता था, हार्डी बॉयज़, अल्फ्रेड हिचकॉक, सारी जितनी नॉवेल्स होती थी सब पढ़ लेता था। सेकंड हैंड जा जाकर हार्डी बॉयज़ खरीद के लाता था और पढ़ता था, फिर उसको बेच देता, फिर वापस खरीद के लाता था। घर में कोई पैसे की कमी नहीं थी, मतलब, अ, किताब विताब के लिए तो कोई मना नहीं करता था, लेकिन खुद का ही इच्छा होता था कि किताब खरीद के लाओ पढ़ो। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि गौरव आप पढ़ाई लिखाई बंद कर दें, पढ़ाई लिखाई बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इस स्टेज में अगर आप सिर्फ cricket देख रहे हैं तो मैं आपको बोलता हूँ क्या करो, और विनीत आप अपने बेटे को ये बोलो कि अगर ये cricket देखता है तो नेक्स्ट डे इसको बोलो कि सारा मैच को, अम, अराउंड 600 वर्ड्स में समराइज करके आर्टिकल लिखेगा, और वो आर्टिकल लिखे मैच के ऊपर कि मैंने मैच में क्या देखा, मैक्सवेल में कैसे बैटिंग की, उस समय बुमराह की बॉलिंग कैसे हुई, कौन क्या कर रहा था, और ऐसा लिखे कि अगले दिन न्यूज़पेपर में छपने लायक होना चाहिए और आप उसे पढ़ें और उसे पढ़कर उसे देखें क्या हिसाब से वो लिखा है। अगर ऐसे करेगा ना तो इसके cricket के साथ भी फ़ायदा होगा, इमेजिनेशन होगा, रिटेनिंग पावर होगी, राइटिंग स्किल्स बढ़ेगी उसकी। और वो इंग्लिश में लिखे, हिंदी में लिखे, जिसमें लिखना लिखे, आई थिंक इंग्लिश में लिखना बेटर है, बिकॉज देखो हिंदी लिखना अच्छी बात है, बट आगे जाकर पढ़ाई जो है वो इंग्लिश में होती है। कम से कम इसके मैच देखने के बाद भी कुछ एडवांटेज मिलेगा। और आप इसके जो भी राइटअप पढ़े लिखे ये वो आप पढ़ें, बिकॉज मैं इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज मेरे ग्रैंडफादर, मेरे दादाजी मुझे बोला करते थे तुम मैच देखना है देखो, लेकिन एक, एक, हफ्ते में, महीने में एक मैच का मुझे राइट अप लिख के दो। तो एक दो बार तो मैंने लिखा, बाद में मैंने भी लिखना छोड़ दिया। और मज़े की बात यह है, मैं जो लिखा और अगले दिन हमारे घर में स्टेट्समैन करके न्यूज़पेपर आता था उस समय, स्टेट्समैन का आर्टिकल और मेरा आर्टिकल में ज़मीन आसमान का अंतर। उसने कुछ और लिखा, मैंने कुछ और लिखा। फिर मैं उस समय रियलाइज़ किया कि राइट आंसर कैसे पता चलेगा कि असली में लिखना क्या है। And in class five six I I don't know which class I was in, but मेरे को ये समझ में आया उस समय कि कुछ चीज़ों की राइट आंसर नहीं होती है लाइफ में। मतलब मैं कुछ भी लिख देता, मेरा, मेरा जो आर्टिकल होता वो स्टेट्समैन वाले जो करस्पॉन्डेंट है उसके आर्टिकल जैसा नहीं हो सकता था, बिकॉज उसका सोच कुछ और है। ये क्रिएटिविटी है, ये लैंग्वेज है, ये लिटरेचर है। और शेयर बाजार भी ऐसा ही है, राइट रॉन्ग आंसर नहीं है। आपका पैसा कोई और स्टॉक में बना, मेरा पैसा कोई और स्टॉक में बना, हम लोग दोनों का पैसा बनाना मेन बात यह है। तो ऐसे ही आपको देखना चाहिए। लेकिन अगर वो cricket देखता है तो स्क्रू टाइट करें, बोल भाई तू देख, लेकिन हफ्ते में एक मैच का मुझे समरी लिख के दे, ये मैच कैसा हुआ। समरी का ये मतलब नहीं स्कोर कार्ड छाप देना, स्कोर कार्ड छापना इज नो मेंटल इमेजिनेशन। लिखो उसमें कौन टॉस जीता, जैसे आप आर्टिकल लिख रहे हो, जैसे क्रिक इन्फो में आर्टिकल आता है, ई एस पी एन में आर्टिकल, खैर E S P N Cricinfo एक ही हो गया अब, ई एस पी एन में आर्टिकल आता है, वैसे आप लिखें तो मेरे को लगता है अच्छा होगा। और बाकी सब घर में आपके बच्चे लोग अगर cricket को लेकर परेशान है, फुटबॉल को लेकर परेशान है, सॉकर को लेकर परेशान है, उनको तो तुम देखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक मैच को हफ्ते में रिव्यू करके लिख कर दो, आप देखेंगे अपने आप उसकी राइटिंग स्किल्स बढ़ जाएगी, ऐसे स्किल्स बढ़ जाएगी, इमेजिनेशन बढ़ेगा, किस ढंग से कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ को डालनी है, कौन सी को नहीं डालनी है। क्योंकि जब आर्टिकल लिखोगे तो आप ये नहीं लिखोगे कि बुमराह ने फोर्टी सिक्स ओवर में पहली बॉल वाइड कर दी, वैसे बुमराह वाइड नहीं करते हैं उतना, बट आप वो नहीं लिखोगे, आप ये लिखोगे कि उसकी बॉल कैसे घूम कर आई, अंदर आई, कैसे एलबीडब्ल्यू हुआ, क्या हुआ, डीआरएस कौन सा लेना था, नहीं लेना, नहीं लेना चाहिए था जो ले लिए, तो ये सब लिखने में मजा आएगा। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ग्रीटिंग फ्रॉम स्वीडन, संदीप बोल रहे हैं Bajaj Finance growth 35% है, पीई 35 है, is it a perfect picture as you explained? Bajaj Finance का ग्रोथ 35 नहीं है, Bajaj Finance का ग्रोथ मोर ऑफ 20-25 है। 35% मुझे नहीं लगता Bajaj Finance ग्रो करेगा, बिकॉज पहले ग्रो जरूर करता था 25-30, बट अब ग्रोथ उसका 20-25 ही एज्यूम करना चाहिए, ज़्यादा नहीं करना चाहिए। एनीवे संजय शानभाग बोल रहे हैं सर जी जेफरीज ने मामा अर्थ पर कॉल दिया है 75% अपसाइड का, शॉर्ट कर दो जेफरीज को। अब देखो मामा अर्थ यहाँ से 600 भी हो सकता है, 700 भी हो सकता है, लेकिन पैसे तो हर काम करके कमाई होते हैं, लेकिन ये वाली जो कमाई है ना ये टिकती नहीं है। आपका अगर आदत हो जाएगी आपकी कि बिना अर्निंग से कंपनी में पैसा कमाना, तो आगे जाकर आप वापस पैसा दोगे। आपका मतलब ना आदमी का कैरेक्टर जो है वो सही होना चाहिए।
हर काम करके ही पैसा कमाई होती है। आप बॉम्बे लोकल ट्रेन में चढ़े हैं, किसी का पॉकेट मार लें, उससे भी पैसा कमाई होती है। लेकिन आगे पीछे एक दो दिन बाद आपको पता चलेगा पुलिस ने आपको पकड़ के अंदर जेल डाल दिया है। तो ये एक मुश्किल वाली बात होती है। ये ऑफ द टॉपिक एक कर लेते हैं बिकॉज छोटी Diwali का दिन है। हम जब जम्मू में काम करते थे तो हमारे पास एक एम्प्लॉई होता था, अब नाम तो क्या लूँगा, शायद देख भी रहा होगा, विजय कौल नाम का एम्प्लॉई था। तो उसे हम भेजते थे ट्रेन से, इधर जाओ वो काम करके आ, उधर जाओ वो काम करके आ। और जाता था तो पता नहीं तीन घंटे चार घंटे बाद आता था। मज़ेदार बात है, सुनते रहोगे तो मज़ा आएगा आपको। और वो जब भी मैं देखा वो ऑफिस में आता था वाइट पैंट और ब्लैक कोट पहनकर, तो भाई आता होगा, गर्मी के टाइम भी कोट पहन के आता था। तो हम लोग एक बार बोलते भी थे तुम गर्मी के टाइम क्यों कोट आते हैं। एक दिन फ़ोन आया लोकल थाना से, बोला भाई ये विजय कौल आप क्या काम करते हैं? बोला हाँ। बोला आप थाना आइए। तो क्या हो गया भाई, थाना गए तो पता चले टीटी बनकर जो टिकटलेस ट्रैवलर्स थे उनसे पैसा इकट्ठा कर रहा था ट्रेन में। तो ये ये माहौल, मतलब आप समझिए गजब के लोग होते हैं, बुद्धि कैसी होती है। वाइट पैंट पहन के काम करने आया है, यहाँ से तनख्वाह भी ले रहा है और ट्रेन में खड़े होकर सबका टीटी बन के टिकट चेकिंग करता था, और जिसके पास टिकट नहीं मिलता था उसे सौ पचास इकट्ठा करके जाता था आगे। तो ये चीज़ें जो है मतलब सोचने की होती है कि आदमी कैसे करता है, लेकिन क्या हुआ, पकड़ा गया ना लास्ट में। तो वही वाली बात है, आप Mama Earth से कमाएंगे, आप ये सब टाइप जीरो अर्निंग्स की कंपनी नायका से कमाने की चेष्टा करेंगे, आज नहीं तो कल नहीं तो परसों आपको वो पैसा वापस देना पड़ेगा बाजार को। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। आ, संकल्प का क्वेश्चन है। संकल्प के बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं। We read a lot of news that India is buying crude at discount from Russia, then why is the Indian stock market still dependent on crude prices? देखो, रशिया से crude खरीदना आसान नहीं है। आपकी जो रिफाइनरी है वो क्या रशियन crude को उतना यूज़ कर पाएगी? हर एक रिफाइनरी एक सर्टन टाइप ऑफ crude पे डिपेंडेंट होता है। मतलब ये बात हो गई, ऐसे समझो कि आपकी डीजल की गाड़ी में पेट्रोल सस्ता हो गया तो पेट्रोल थोड़ी डाल दोगे उठा करके, चलो यार पेट्रोल सस्ता हो गया डाल देते हैं, तो वो कॉम्प्लिकेशन रहता है। प्लस कितना आएगा, शिप्स कहाँ से आएंगे, रशिया से इतना मूवमेंट होगा कि नहीं, तो ये रशिया से कितना crude आ रहा है ये ज़रूर पूछें। हाँ, जो भी कोई बोले कि रशिया से हमें सस्ता crude मिल रहा है, ये ज़रूर पूछे भाई सस्ता तो मिल रहा है लेकिन कितना लीटर मिल रहा है, कितना टन आ रहा है, इंडिया का crude इंपोर्ट बास्केट का कितना परसेंट आ रहा है रशिया से। तो ये वाली बात इंपॉर्टेंट है पूछने की, बट ठीक है, उतना कोई पूछता नहीं है। जियान बोल रहे हैं, sir I have one mutual fund keeping Reliance Future in the small cap fund portfolio, what could be the reason? ये तो फंड मैनेजर ही बताएगा कि रिलायंस को स्मॉल कैप में क्यों डाल के रखे हैं। एक्चुअली सब डर डर के खेलते हैं, इनको मतलब इनको डर है कि स्मॉल कैप गिर जाएगा अगर चालीस परसेंट तो रिलायंस तो गिरेगा नहीं, तो कम से कम उस समय मैं आउट परफॉर्म कर जाऊंगा, और अपसाइड में थोड़ा सा कम भी गया तो भी ठीक है। देखिए, जिसको अगर आप म्यूचुअल फंड को पैसा देते हो ना, आपको राइट है क्वेश्चन पूछने का, भाई यस और नो में बताओ, ये आपने जो किया ये कुछ सोच के किया है कि डर के किया है। सिंपल सी बात है, रिलायंस को रखने का कोई मतलब ही नहीं होता स्मॉल कैप पे। मिड कैप फिर भी समझ में आता है, उन्होंने पता है क्या होगा, उन्होंने मैंडेट में लिखा होगा the fund will invest 80% of the money into small caps and 20% into large caps. वो आप कभी देखे नहीं होंगे, आपने राइट क्लिक करके उसको एक्सेप्ट कर लिया होगा और वो 20% उन्होंने लार्ज कैप्स में रखा होगा, इसीलिए वो रखा है। बाय द वे आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और, और, और कमेंट करें और ट्रोल करें, जो करना है करें, लेकिन करें। हमको ऊपर से घंटी आ गई, ऊपर से जारी हो गया इंस्ट्रक्शन कि भाई इनको बताओ कि लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। जब तक मैं नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूँ। प्रिया मिश्रा बोल रही हैं, how to see any stock which has free cash flow और नॉट. अगर आर ओ ई आपका 30% है और ग्रोथ आपका 25% है तो फ्री कैश फ्लो है। R O E 30%, 35% है तो फ्री कैश फ्लो है। आर ओ ई 15% है तो फ्री कैश फ्लो नहीं है। बहुत सिंपल फंडा है, इतना कॉम्प्लिकेटेड काम ही नहीं करना। सिर्फ return ऑन इक्विटी जाके चेक करो, 9 टाइम्स आउट ऑफ 10 अगर 25-30% का आर ओ ई है तो कैश फ्लो फ्री होगा। बहुत 9 आउट ऑफ 10। पूरा कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना, cash from, uh, net, net profit, उसके बाद ऐड करो डेप्रिसिएशन, ऐड करो एमोर्टाइजेशन, लेस करो नॉन कैश, ये वो, ये कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ return ऑन इक्विटी देख लो, सिंपल काम है, जुगाड़िया काम है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। Return on equity 30% है तो आप जाके कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ देखेंगे, वो पॉजिटिव दिखेगा आपको। This is my Diwali question. नमस्कार बसंत सर, फोकस टू बोल रहे हैं। Sometime value stocks work, sometimes growth stocks work. Can an investor design a portfolio for all season? Can you have implemented this strategy? Thank you. Happy Diwali to you and your team. कभी-कभी राहुल द्रविड़ अच्छा खेलते थे, कभी-कभी सचिन तेंदुलकर अच्छा खेलते थे। तो आप क्या दोनों का गेम खेल सकते हो? नहीं। जिसका दिमाग जैसा होता है वो वैसे ही करता है। मुझे लगता है कि ग्रोथ स्टॉक्स में ज़्यादा पैसे बनते हैं और जब हम वैल्यू करने गए हैं तो हम वैल्यू में पैसा ही दिए हैं, बिकॉज वो हमारी स्ट्रैटेजी ही नहीं है, स्टाइल नहीं है। तो आपकी जो स्टाइल है वो ठीक है, बिकॉज जो स्टाइल आपकी उससे आपने इतना पैसा बनाया तो आपको उतना दिमाग नहीं लगाना चाहिए कि मैं वैल्यू करूँ कि मैं ग्रोथ स्ट्रैटेजी करूँ। तो इसीलिए वैल्यू, अब वैल्यू स्टॉक क्या है? रुपए का माल 50 पैसा में लेना। ग्रोथ स्टॉक क्या है? रुपया का माल 1 रुपये 10 पैसा में लेना, लेकिन ये सोचना कि 2 साल, 5 साल, 10 साल बाद ये चाहे कम से कम ये यहाँ से 5 गुना 10 गुना हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं सर, जब बुल मार्केट आएगा तब क्या mid and small cap stocks चलेगा या राम श्याम जदू मधु सब चलेंगे? राम श्याम जदू मधु चलेगा। Somen Mandal ji, mid cap stocks और जोर से चलेंगे, लार्ज कैप कम चलेगा। अभी आप देख रहे हैं लास्ट इतने महीने से बुल मार्केट आ रहा है, चल रहा है, लेकिन मिड कैप में ज़्यादा तेजी है, लार्ज कैप तो टाइम टाइप हिस कैटेगरी में पड़ा हुआ है। ये इथोपिया से लिख रहे हैं मुझे Nitin ji, <clears throat> I watch you every day morning and evening, commentaries बहुत इंसाइटफुल है, हिडन जेम्स भी है। बोल रहे हैं कि ग्रीन एंड रेड डेज आपने देखा है, can you share your most remembered green day and red day?
Most remembered red day मेरे को लगता है कोविड का डाउन सर्किट था। और उस दिन तो इसलिए था बिकॉज उस समय हम पूरे लेवरेज थे, टना टन लेवरेज थे और वो सर्किट डाउन हुआ मार्केट, तो वो एक था। उसके बाद मोस्ट रिमेंबर्ड ग्रीन डे मेरे को लगता है ये 2009 का इलेक्शन था, बिकॉज डेढ़ साल की पिटाई हुई थी, मंदी हुई थी, पोर्टफोलियो 60% डाउन हो गया था 2008 में। उसके बाद जब वो इलेक्शन डे के दिन जिस दिन पता चला कि यूपीए ने इलेक्शन जीत लिया, पूरा मार्केट सर्किट अप हो गया, वन स्ट्रोक, एक स्ट्रोक, एक स्टॉक कोई बचा नहीं। और सबसे बड़ा दुख की बात ये थी मेरे लिए उस समय कि पेज इंडस्ट्रीज़ मेरे पास बहुत क्वांटिटी में थे उस समय, लेकिन पेज तो उसका दुकान ही चालू नहीं हुआ बिकॉज खुलते ही बाजार ने शायद सर्किट मार दिया। I think it was 2009, right, 2009 election था। और उस दिन मैं थोड़ा दुखी भी था लेकिन खुश था कि चलो यार कल दुकान खुलेगी तो वापस हो जाएगा। तो 2009 एंड 2020, 2020 का सर्किट डाउन। वैसे 2008 में लीमन ब्रदर्स में भी स्टॉक गिरा थे, सब कुछ हुआ था, लेकिन उस समय पोर्टफोलियो का वैल्यू उतना नहीं था जितना 2020 में था। सो 2020 का जो कोविड के समय जो सर्किट डाउन हुआ बाजार, और वो इंडिया के लिए अच्छा हुआ इन द सेंस बिकॉज बहुत इंडियंस ने उस समय बाजार में एंट्री ली और बहुतों ने पैसे बनाए, लेकिन जो पुराने खिलाड़ी थे वो पहले पैसा खोए फिर वो पैसा वापस बनाए। But this is how the world is and this is how things go. Mayank बोल रहे हैं sir what is FATCA sir, what what is FATCA sir? FATCA <clears throat> की चीजें, FATCA is futures and options, FATCA is speculation, FATCA is gambling, FATCA is सट्टा, फाटका इज जुआ। तो मारवाड़ी में शायद वर्ड है फाटका, तो हम लोग फाटका ही बोलते हैं कि फाटका कर रहा है कि नहीं कर रहा है, बट नॉर्मली फाटका मतलब सट्टा, जुआ। आप फाटका कोई भी चीज़ में कर सकते हो। आप राजस्थान में मैं सुनता हूँ कि वहाँ पे जूता उछालता है आदमी और उसके बाद बोलता है बोल कौन सी साइड गिरेगा, और जब तक आसमान में जूता आपका घूम रहा है तभी आपने डिसाइड कर लिया। वैसे जूता कौन सा उछाला, कैंपस का उछाला कि रिलैक्सो उछाला, चप्पल उछाला, वो तो मुझे पता नहीं, बट जूता ज़रूर उछालता है। लेकिन अगर कैंपस का जूता उछाल दिया ऊपर तो मेरे को लगता है वो जो उछाला है उसके सर पे ही गिरता होगा, और रिलैक्सो की चप्पल जो उछाला किसी और के सर पे गिरता होगा। बट ये मजाक की बात और है, यहीं तक रखते हैं। कल फिर मुलाकात होगी सुबह बड़ी Diwali के दिन, और कल हम एकदम <clears throat> आपके घर में अगर हाउस वाइफ्स हैं, बच्चे हैं, ज़रूरी नहीं कल सुबह आप देखें, Diwali में सब बिजी होते हैं, आराम से जब भी समय मिले देखें। मैं ट्राई करूँगा एकदम स्टॉक मार्केट को लेमन लैंग्वेज तक लाने की। यहीं तक रखते हैं, जब तक के लिए बाय बाय।